स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे channel Amplitude series 2.0 में। देखिए, अक्सर बच्चों के नाम में और पिता माता के नाम में संशोधन होता है और बच्चे इस बारे में पूछते भी रहते हैं। लेकिन अब ये संशोधन जो है वो एग्ज़ाम टाइम पे भी इतनी आसानी से नहीं हो पाता है और वहाँ पर बाकी सब चीज़ों का संशोधन तो हो जाता है, लेकिन नाम और पिता के नाम में ये संशोधन जो है वो नहीं हो पाता है, क्योंकि इससे फिर आइडेंटिटी चेंज हो सकती है। तो इसके लिए जो तरीका है, हालाँकि पहले भी बताया जा चुका है, मैंने वीडियोस बनाए हैं इस बात पे, जनहित गारंटी वाले पे, और इस बारे में जो है वो फिर से एक आर्डर जारी हुआ है। आज 18 सितंबर है, अभी अभी ये ऑर्डर जारी हुआ है और इसमें मैं आपको डिटेल में बता दूँ कि प्राविधिक शिक्षा परिषद द्वारा छात्र छात्रा के नाम एवं पिता के नाम में वर्तनी संशोधन पूर्णतः ऑनलाइन किए जाने के संदर्भ में। तो इसमें जो है वो सब कुछ ऑनलाइन होगा। अब इसमें देखिए, कृपया परिषद के पत्र ये 23 सितंबर पिछले साल 2022 का संदर्भ करें, जिसमें जारी परीक्षा परिणाम में यदि किसी छात्र छात्रा के नाम अथवा पिता के नाम में वर्तनी संशोधन वांछित है। वर्तनी संशोधन मतलब नाम वही रहेगा, बोलने में कुछ अगर इधर उधर हो गया है, है ना, तो उस केस में तो संबंधित छात्र छात्रा द्वारा परिषद की website W W W dot B T U P dot A C dot in पर उपलब्ध लिंक जनहित सर्विसेज का प्रयोग करते हुए, अभी हम पूरा तरीका भी इसका बताएंगे नीचे, करते हुए संबंधित छात्र छात्रा द्वारा आवेदन सबमिट किया जाएगा। तत्पश्चात संबंधित संस्था द्वारा छात्र छात्रा के आवेदन का परीक्षण करते हुए परिषद को अग्रसारित किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। परिषद द्वारा निर्णय लिया गया है कि दिनांक 12 सितंबर 2023 को जारी सम सेमेस्टर परीक्षा वार्षिक विशेष बैक पेपर परीक्षा जून 2023 के परीक्षा परिणाम में अंक तालिका प्रिंट होने के पश्चात किसी भी दशा में मैनुअल संशोधन किए जाने हेतु आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। मतलब मैनुअल जैसे आप कॉलेज में एप्लीकेशन दे देते थे, वहाँ से चली जाती थी, वैसा कुछ नहीं होगा। अतः आपको सुनिश्चित किया जाता है कि संलग्न दिशा निर्देशों के अनुसार दिनांक पच्चीस नौ पच्चीस सितंबर 2023 तक प्रत्येक दशा में अपनी संस्था में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को सूचित करते हुए आवेदन करवाते हुए प्राप्त आवेदनों का परीक्षण करने के उपरांत संस्था लॉगिन के माध्यम से आवेदन ससमय अग्रसारित करना सुनिश्चित करें, जिससे प्राप्त आवेदनों पर परिषद द्वारा अग्रेतर कार्यवाही करते हुए वांछित संशोधन छात्र छात्रा की अंक तालिका प्रिंट होने के पूर्व अपडेट कराया जा सके। उक्त तिथि के बाद किसी भी प्रकार का आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। साथ ही यह भी अवगत कराना है कि संस्था द्वारा आवेदन अग्रसारित करने के पूर्व यह सुनिश्चित कर लें कि किसी भी छात्र छात्रा के नाम में पूर्णतः परिवर्तन न हो। ठीक है ना, मतलब जैसे जैसे पिता का नाम राम बहादुर है, अब इसको आप श्याम बहादुर कर दें तो ऐसा नहीं होगा। ठीक है ना, राम बहादुर में जैसे आर ए एम है और B A H A D U R है, तो अब इसमें आर ए एम ए लग गया हो तो वर्तनी में, बोलने में अगर कुछ अगर स्पेलिंग में गलती है तो वो सुधारी जाएगी, बिल्कुल चेंजेस नहीं होंगे। ठीक है ना, तो अन्यथा यह माना जाएगा कि संबंधित संस्था द्वारा अनुचित लाभ के लिए कूट रचित प्रयास किया जा रहा है और यदि इस तरह के आवेदन संस्था द्वारा अग्रसारित किए जाते हैं तो परिषद द्वारा कार्रवाई की जाएगी। खैर, बहरहाल तो इसलिए बच्चे ध्यान दे लें कि अपना जो है वो तुरंत से तुरंत अप्लाई कर दें और 25 तक जो है वो आवेदन करना इसका जो है वो लास्ट डेट है। तब तक जो है आप ऑनलाइन आवेदन कर दें। अब इसमें देखिए तरीका क्या है तो वो पूरा मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ, दोबारा से भी इसमें बता रहा हूँ। छात्र छात्रा के नाम में और पिता के नाम में वर्तनी संशोधन हेतु दिशा निर्देश। सर्वप्रथम स्टेप वन क्या है, संबंधित छात्र छात्रा द्वारा परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक ई सर्विसेज और ब्रैकेट में जनहित पर क्लिक करना होगा। तो देखिए जब आप B T U P dot A C खोलते हैं तो यहाँ पे ये ऑप्शन आता है ई सर्विसेज और जनहित, है ना, इस पर आपको क्लिक करना होगा। फिर ई सर्विसेज जनहित लिंक पर क्लिक करने पर निम्नवत पेज ओपन होगा, जिसमें संबंधित छात्र छात्रा द्वारा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करना होगा। और स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन केवल डेस्कटॉप या लैपटॉप से ही किया जा सकता है, मोबाइल से नहीं किया जा सकता, मोबाइल में सीधा खुलता ही नहीं है। तो इसमें आपको जो है इनरोलमेंट नंबर और वेरीफाई उसको करवाना पड़ेगा। फिर रजिस्ट्रेशन करने के उपरांत जो है लॉगिन आईडी जो कि इनरोलमेंट नंबर है और पासवर्ड क्रिएट करने के उपरांत स्टूडेंट लॉगिन क्लिक लिंक पर क्लिक करने पर निम्नवत पेज ओपन होगा। ये आपका पेज आ जाएगा, इनरोलमेंट नंबर और पासवर्ड। संबंधित छात्र छात्रा द्वारा यूज़र आईडी पासवर्ड का प्रयोग करते हुए लॉगिन किया जाएगा। लॉगिन करने के पश्चात निम्नवत पेज ओपन होगा, जिसमें उपलब्ध ई लिंक ई सर्विसेज छात्राओं के लिए, छात्रों के लिए लिंक पर क्लिक करना होगा। ये देखिए यहाँ पे दिख रहा है ई सेवाओं के अंदर स्टूडेंट राइट्स में सेवाएँ छात्रों के लिए, इस पर क्लिक करना होगा। एरो बना भी रखा है, ठीक है। ये पीडीएफ मैं दे दूंगा टे, टेलीग्राम पे, तो आप उस पर से देख करके और कर सकते हैं। स्टेप फाइव में ई सेवाएं छात्रों के लिए लिंक पर क्लिक करने के उपरांत निम्नवत पेज ओपन होगा, जिसमें छात्र छात्रा के नाम, पिता के नाम, वर्तनी संशोधन हेतु रेक्टिफिकेशन ऑफ marksheet नामक लिंक पर क्लिक करना होगा। तो ये यहाँ पे रेक्टिफिकेशन ऑफ marksheet ये आपको दिख रहा है, इस पर यहाँ पे ये क्लिक करना होगा, एरो बना भी रखा है। फिर स्टेप सिक्स में रेक्टिफिकेशन ऑफ marksheet नामक लिंक पर क्लिक करने के पश्चात निम्नवत पेज ओपन होगा, जिसमें संबंधित छात्र छात्रा द्वारा प्लीज़ सेलेक्ट रेक्टिफिकेशन टाइप में name, father's name, date of birth correction select करना होगा, जिसके उपरांत छात्र छात्राओं को करंट स्टूडेंट डिटेल्स और स्टूडेंट डिटेल्स दिखेगा, जिसमें करंट स्टूडेंट डिटेल्स में परिषद में पूर्व में उपलब्ध छात्र छात्रा का नाम, पिता का नाम वगैरह होगा और टू बी अपडेट में भी वही होगा जा करके, ठीक है ना। और उसमें टू बी अपडेटेड में छात्र छात्रा का नाम वगैरह एडिट करा जा सकता है, उसे सही किया जा सकता है। संबंधित छात्र छात्रा द्वारा student details to be updated में वांछित संशोधन करते हुए छात्र छात्रा द्वारा हाई स्कूल marksheet स्कैन करके जेपीजी फाइल 200 के बी से कम साइज़ की अपलोड करते हुए अप्लाई फॉर रेक्टिफिकेशन पर क्लिक करके आवेदन सबमिट किया जाएगा। तो ये यहाँ पे जो है करंट डिटेल्स हैं।
ठीक है ना। करेंट डिटेल्स, name और date of birth और student details to be updated, name, father's name, date of birth. तो date of birth भी करेक्ट हो सकती है, इसमें जो है वो आ, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नाम, father name और date of birth ये करेक्ट हो जाएगी और इसके लिए आपको जो है हाई स्कूल की marksheet फिर यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी और फिर ये नीचे बटन ब्लू कलर में दिख रहा है अप्लाई फॉर रेक्टिफिकेशन, इसके ऊपर क्लिक कर देना होगा, ठीक है। फिर आवेदन सबमिट करने के पश्चात आवेदन उसकी संबंधित संस्था को फॉरवर्ड हो जाएगा, जिसे संबंधित छात्र द्वारा अपनी संस्था में संपर्क करते हुए अपना आवेदन छात्र संस्था द्वारा परिषद को फॉरवर्ड करवाया जाएगा। तो ये आपकी ड्यूटी है कि आप अपने कॉलेज में बताएंगे जा कर के और वहाँ से फिर आपका जो एप्लीकेशन है वो और ऊपर फॉरवर्ड कर दी जाएगी। और छात्र छात्रा का आवेदन संबंधित संस्था के लॉगिन में ई सेवा एप्लीकेशंस लिंक पर क्लिक करके दिखेगा। ये संस्था का जो लॉगिन होता है उसमें यहाँ पे ई सेवा एप्लीकेशंस में यहाँ पे ये दिखेगा जा कर के। और ई सेवा ऑप्शन एप्लीकेशन लिंक पर क्लिक करने पर निम्नवत पेज ओपन होगा, जिसमें ई सेवा सर्विसेज में रेक्टिफिकेशन ऑफ marksheet सेलेक्ट करना होगा तथा संस्था का नाम सेलेक्ट करने पर छात्र छात्राओं किए गए आवेदन की सूची प्रदर्शित होगी। जो भी छात्र छात्रा द्वारा आवेदन करेंगे उनकी सूची निम्नवत प्रदर्शित होगी, जिसे संबंधित संस्था द्वारा प्रत्येक छात्र के आवेदन को प्रोसेस बटन पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर ये जो प्रोसेस बटन है लास्ट में ये दिख रहा है, ये प्रोसेस बटन, यहाँ पे जो है वो क्लिक करना होगा। उसके बाद प्रोसेस बटन पर क्लिक करने पर निम्नवत पेज प्रदर्शित होगा, जिसे संबंधित संस्था द्वारा हाई स्कूल की marksheet से मिलान करते हुए अग्रसारित किया जाएगा। परिषद द्वारा संस्थाओं द्वारा प्राप्त आवेदन को अप्रूव या रिजेक्ट किया जा सकता है और इस तरह से जो है वो आपका अगर अप्रूव होता है तो सुधर जाएगा वही चीज़, और अगर रिजेक्ट हो जाता है तो फिर उस केस में यानी कि आपका आवेदन जो है वो फिर सही नहीं हो पाएगा। उपरोक्त पूरी प्रक्रिया का स्टेटस छात्र छात्रा के लॉगिन पर प्रदर्शित होता रहेगा। तो आप अपने लॉगिन पे चेक करते रहेंगे कि आपके कॉलेज से चली गई एप्लीकेशन या बोर्ड में जा कर के एक्सेप्ट हुई है, रिजेक्ट हुई है, ये सब आपको पता लगता रहेगा। एक समस्या जो आ सकती है आपके पास पासवर्ड की आ सकती है। ये ऊपर जो मैंने यहाँ पर जहाँ पे पासवर्ड वगैरह क्लिक करना है, ठीक है ना, तो ये है पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा, ये पासवर्ड रजिस्ट्रेशन करने के उपरांत लॉगिन आईडी तथा पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा। यही पासवर्ड फिर आपका जो है वो यहाँ पे काम आएगा। तो ये वो प्रोसीजर है, तो इसको आप ध्यान से पढ़ लें और इस फिर इसके हिसाब से जिनमें के नाम और वगैरह में date of birth और फादर्स name में दिक्कत है तो वो लोग इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं। रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में ज़रूर शेयर करें और साथ ही साथ जो आपके कॉलेजेस में जूनियर बच्चे आए हुए हैं उनको भी जो है वो थोड़ा हमारे मतलब बारे में बताएं, चैनल को उस उनको वीडियोस को उनको रेफ़र करें ताकि वो लोग भी इनका लाभ उठा सकें। मिलते हैं आपसे अब नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।